जी अस्सलाम वालेकुम। Sentence correction रूल का आज हमारा थर्टीन रूल है और हम आज डिस्कस करेंगे कि कुछ ऐसे Collective Nouns होते हैं जो सिंगुलर वर्ब और प्लूरल वर्ब दोनों ले सकते ले सकते हैं। डिपेंड करता है कि हम उनको किस तरह परसीव करते हैं, ठीक है। वो कहते हैं कि some collective nouns can take either singular or plural verbs depending on whether we whether the collective noun is perceived as a single unit, उसको हम एक सिंगल यूनिट कंसिडर कर रहे हैं, और एज इंडिविजुअल entities, या उनको हम इंडिविजुअली हम उसको देख रहे हैं, उसके हर एक मेंबर को, हर एक यूनिट को, ठीक है। अब इसके जो हमारे पास एग्जांपल है वो है committee, team, family, audience, government, class and jury. ये वो Collective Nouns हैं जो प्लूरल वर्ब भी ले सकते हैं, सिंगुलर वर्ब भी ले सकते हैं। कैसे? अगर हम Committee को देखते हैं, एक Committee के अंदर पाँच से दस आठ जितने मेंबर्स हैं उनके साथ मेरे कंसर्न नहीं है, मैं उस सिंगल Committee की बात कर रहा हूँ। अगर मैं उस Committee की सिर्फ बात कर रहा हूँ तो वो सिंगुलर वर्ब ही लेगा। लेकिन अगर मैं Committee के अंदर हर एक मेंबर की बात कर रहा हूँ, वो उनके हर एक इंडिविजुअली उसको ट्रीट कर रहा हूँ, तो फिर वो प्लूरल वर्ब लेगा, ठीक है। हम इसके एग्जाम्पल कुछ देखते हैं, मैं समझ आ जाएगी मजीद। वो बता रहे हैं कि अगर हम उस Collective Noun को सिंगल यूनिट के तौर पर ले रहे हैं तो वो सिंगुलर वर्ब लेगा, लेकिन अगर उस Collective Noun को हम एज इंडिविजुअल्स ले रहे हैं तो वो प्लूरल वर्ब लेगा। हमारे पास फर्स्ट एग्जाम्पल है, वो कहते हैं committee has made its decision. अब Committee को यहाँ पे एक सिंगल यूनिट के तौर पर ले रहे हैं, ठीक है, अपने साथ वर्ब क्या लेगा, सिंगुलर वर्ब लेगा। लेकिन यहाँ पर वो Committee को एज इंडिविजुअल कंसिडर कर रहे हैं। The committee have differing opinion. अब Committee के अंदर जितने भी बंदे हैं उनका जो है ना ओपिनियन वो डिफरेंट है, डिफरेंट है, ठीक है। तो इसीलिए फिर हर बंदे को अलग अलग ले रहे हैं, तो ये प्लूरल वर्ब लेगा। नेक्स्ट हमारा एग्जाम्पल है वो है the team is celebrating its victory, ठीक है। अब कोई भी Team है वो जीती है तो वो अपनी जो है ना वो सेलिब्रेट कर रहे हैं, अब उसको हम एज इंडिविजुअल कंसिडर कर रहे हैं। लेकिन अगर हम कह रहे हैं the team are arguing among themselves, अब Team का जो हर बन, हर बंदा है ना वो आपस में आर्ग्यू कर रहा है किसी भी बात के ऊपर, तो हम हर इंडिविजुअल को कंसिडर कर रहे हैं, तो इस केस में हम यहाँ पे प्लूरल वर्ब लगाएँगे। इसी तरह the family has booked their vacation. अब Family, हम एक Family की बात कर रहे हैं, उसके अंदर जितने भी मेंबर हैं उनके साथ हमारा कोई कंसर्न नहीं है, हम एज ए Family को एज अ यूनिट कंसिडर कर रहे हैं, सिंगल यूनिट, तो यहाँ पे हम सिंगुलर वर्ब लेंगे। लेकिन अगर हम इसको Family को अलग अलग ले रहे हैं तो फिर हम कहेंगे the family are discussing their preferences, ठीक है। इसी तरह हम देखते हैं कि the government has implemented its policies. अब किसी भी वक्त की कोई भी गवर्नमेंट है वो उसको एक सिंगल यूनिट के तौर पे ले रहे हैं तो वो उसको सिंगुलर वर्ब दे रहे हैं। लेकिन अगर गवर्नमेंट के हर मिनिस्टर की बात कर रहे हो, ठीक है, तो फिर हम कहते हैं government are debating various issues, हर मिनिस्टर जो है ना वो उसका अपना ओपिनियन होगा, वो इशू को के ऊपर जो है डिबेट कर रहा होगा। इसी तरह the audience is captivated by the performance. अब ऑडियंस कहीं बैठी हुई किसी हॉल में हो, किसी ग्राउंड में हो, तो वो जो है ना वो परफॉर्मेंस से बड़ी मुतासर है। लेकिन अगर हम ऑडियंस की बात करें कि वो मुख्तलिफ ग्रुप्स को, मुख्तलिफ टीमों को वो सपोर्ट कर रहे हैं, हर इंडिविजुअल की बात करें, किसी ग्रुप्स की बात कर रहे हो, तो फिर हम उसको प्लूरल लेंगे।
इसी तरह the class is taking its final exam, अगर हम Class को एज होल एक सिंगल यूनिट के तौर पर ले रहे हैं तो फिर हम उसको सिंगुलर कंसिडर करेंगे और सिंगुलर वर्ब लेगा। लेकिन अगर हम Class को अलग अलग हर इंडिविजुअल को, हर स्टूडेंट को अलग कंसिडर करें, जैसे the class are presenting their project, ठीक है, अब एक ग्रुप जो है ना वो अलग प्रोजेक्ट प्रेजेंट कर रहा होगा, अगला ग्रुप जो है ना वो अलग प्रोजेक्ट प्रेजेंट कर रहा होगा, ठीक है, तो यहाँ पे फिर हम उसको प्लूरल वर्ब लेंगे। तो ये था आज का हमारा रूल। Collective Nouns कुछ ऐसे होते हैं जो सिंगुलर या प्लूरल वो दोनों वो ले कंसिडर कर ले सकते हैं, ठीक है। तो उनमें से वो सिंगुलर वर्ब भी ले सकते हैं और वो प्लूरल वर्ब भी ले सकते हैं। वो Collective Nouns कौन से थे? वो था committee, team, family, audience, government, class and jury, ठीक है। ये था आज का हमारा रूल। नेक्स्ट लेक्चर में मुलाकात होती है। आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह हाफिज़।